आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों हमारे सामने प्रश्न दिया है, यदि cos y बराबर x cos a धन y जहाँ a बराबर नहीं है धन ऋण एक के, तो हमें यहाँ पे सिद्ध करना है dy बटे डी एक्स बराबर cos वर्ग a धन y बटे sin a। तो यहाँ से दोस्तों सबसे पहले जो हमें दिया गया है इसे हम लिख लेते हैं। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, cos y बराबर x cos a धन y, ये हमारे पास आ गया। यहाँ से हम इसे क्या लिख सकते हैं, cos y बराबर x गुणित cos a धन y के लिए हमारे पास क्या सूत्र हो जाएगा, इसे हम लिख सकते हैं cos a cos y ऋण sin a sin y। तो ऐसा हमने लिखा, चूंकि हमारे पास सर्वसमिका होती है तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, यहाँ से हमारे पास आ गया cos y बराबर x cos a cos y ऋण x sin a sin y। दोस्तों यहाँ पे x y जो है वह चर राशि है तथा यहाँ पर जो a है वह हमारी अचर राशि है। तो आइए इस प्रश्न को हम हल करते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम x के सापेक्ष x के सापेक्ष अवकलन कर कर देखेंगे। x के सापेक्ष अवकलन, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ रहा है, यहाँ से हमारे पास आ जाएगा d dx cos y बराबर d dx। अब यहाँ पे अचर राशि है a, तो cos a को हम सामने लिख लेंगे cos a x cos y ऋण sin a x sin y। तो यहाँ से दोस्तों हम श्रृंखला नियम से लिख सकते हैं d dy cos y गुणित dy बटे dx, ये हम श्रृंखला नियम से लिख सकते हैं। यहाँ से हमारे पास cos a जो है अचर राशि सामने आ जाएगा और यहाँ से हम लिख सकते हैं d dx x cos y ऋण, यहाँ से हमारे पास sin a जो है वो बाहर आ जाएगा और यहाँ पर हम लिख लेंगे d dx x sin y। अब यहाँ से दोस्तों प्रश्न को हल करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, cos y है, इसका y के सापेक्ष अवकलन करेंगे, मान आ जाएगा ऋण sin y dy बटे डी एक्स बराबर cos a गुणित, अब यहाँ पे x गुणित cos y है जिसका x के सापेक्ष हमें अवकलन करना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम अवकलन के लिए गुणन वाला नियम लगा देंगे। तो क्या करेंगे, पहले यहाँ पे पहले यहाँ पे हम cos y को द्वितीय पद को रहने देते हैं और यहाँ पे जो प्रथम पद है x, इसका अवकलन करते हैं, मान आ जाएगा एक धन। इसी प्रकार x को रहने देते हैं गुणित cos y का अवकलन करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, cos y के लिए जैसा कि यहाँ पे हमने श्रृंखला नियम लगाया था, इसी प्रकार यहाँ श्रृंखला नियम लगाकर हल करेंगे तो यह आ जाएगा ऋण साइन y गुणित dy बटे डी एक्स, इस रूप में हमारे पास आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ से हमारे पास आ जाएगा ऋण साइन ए गुणित, इसे भी हम हल करते हैं इसी प्रकार, तो यहाँ से साइन y द्वितीय पद है इसको रहने देते हैं, x को अवकलित करेंगे तो मान आ जाएगा यहाँ पर एक धन x गुणित साइन y को अवकलित करेंगे तो यहाँ से इसका मान आ जाएगा cos y गुणित dy बटे डी एक्स, यह भी श्रृंखला नियम से हम लिख सकते हैं। तो ये सभी हमारे पास प्राप्त हो गया। तो यहाँ से हम लिखेंगे ऋण साइन y dy बटे डी एक्स बराबर, यहाँ से हम लिख सकते हैं cos a cos y, यहाँ ऋण चिन्ह हमारे पास है, ऋण चिन्ह बाहर आ जाएगा, तो यहाँ से हम लिखेंगे cos a गुणित x sin y dy बटे डी एक्स। इसी प्रकार आगे हल करते हैं, ऋण sin a sin y हमारे पास आया और ऋण sin a गुणित x cos y dy बटे डी एक्स, यह हमारे पास आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम जो समान पद है यहाँ हम देख सकते हैं dy बटे डी एक्स या अवकलज वाले जो पद हैं इसको एक साथ ले लें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आइए देखते हैं। यहाँ से हमारे पास आ जाएगा ऋण साइन वाई, ये यह पद ऋणात्मक में है, इस पद में आके धन cos a x sin y और यह भी ऋण में है तो यहाँ आके धन साइन ए गुणित x cos y और यहाँ से पूरे से हमारे पास dy बटे डी एक्स बाहर आ जाएगा। बराबर हमारे पास क्या बचा, बचा cos a cos y ऋण sin a sin y, ये हमारे पास बचा है। अब यहाँ से दोस्तों यहाँ से हम लिख सकते हैं ऋण sin y धन, यहाँ से x दोनों पदों से बाहर निकाल दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से हमारे पास आ जाएगा sin y cos a धन cos y sin a इस प्रकार हमारे पास आया और पूरे से गुणित dy बटे डी एक्स तथा बराबर यहाँ से हम देख सकते हैं cos a cos y ऋण sin a sin y सर्व समीकरण के अनुसार हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? Cos a धन y यहाँ से हमें प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार आगे हल करेंगे तो यहाँ से मिल जाएगा ऋण sin y धन x गुणित, यहाँ पे अंदर में कोष्टक में है sin y cos a धन cos y sin a सर्व समीकरण के अनुसार इसका हल क्या मिल जाएगा? sin धन a हमें प्राप्त हो जाएगा गुणित dy बटे डी एक्स बराबर cos a धन y। यहाँ से दोस्तों अब हम देखते हैं कि हमें क्या सिद्ध करना है। तो जिस प्रकार से हम देख सकते हैं जो हमें सिद्ध करना है, यहाँ पे x का पद हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से जो हमें दिया गया है, हम यहाँ से पक्षांतर करके क्या लिख सकते हैं? X बराबर क्या आ जाएगा? Cos y बटे cos a धन y। तो x को इससे हम स्थानांतरित कर देंगे। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा, यहाँ से ऋण sin y धन x की जगह cos y बटे cos a धन y गुणित sin y धन a है, इसको a धन y हम लिख लेते हैं। गुणित dy बटे डी एक्स बराबर cos a धन y। यहाँ से तिर्यक गुणा कर लेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा? ऋण चिन्ह यहाँ पर है, cos a धन y गुणित sin y धन sin a धन y गुणित cos y और पूरे से बटे में बटे में हमारे पास क्या है? Cos a धन y है। पूरे से गुणा हो जाएगा हमारे पास dy बटे डी एक्स का बराबर इस पक्ष में हमारे पास है cos a धन y। यहाँ से दोस्तों हम इसे लिख सकते हैं sin a धन y गुणित cos y ऋण cos a धन y गुणित sin y पूरे से गुणा dy बटे डी एक्स और जो भाग में cos a धन y है इसको दूसरे पक्ष में पक्षांतर कर देंगे तो cos वर्ग a धन y हमारे पास आ रहा है। यहाँ से दोस्तों यदि हम देखें, यहाँ पे जो कोष्टक में दिया है sin a धन y गुणित cos y ऋण cos a धन y गुणित sin y तो सर्व समीकरण के अनुसार हमारे पास क्या आ जाएगा? सॉरी sin a धन y ऋण y, यह हमारे पास आ जाएगा। dy बटे डी एक्स बराबर कॉस वर्ग ए धन वाई। यहाँ से दोस्तों यदि हम देखें, हमारे पास यह y से y कट जाएगा तो यहाँ से हमारे पास आ गया sin a गुणित dy बटे डी एक्स बराबर कॉस वर्ग ए धन y तथा यहाँ से dy बटे डी एक्स बराबर प्राप्त हो जाएगा कॉस वर्ग ए धन y बटे sin a। और जैसा कि हमें प्रश्न में यहाँ पे सिद्ध करने बोला था, हमने यहाँ पे ला दिया है तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, अतः यह सिद्ध हुआ। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग के सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।